prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. Torrent power के खिलाफ लोगों में इस तरह गुस्सा है कि पहले पड़ले गांव में टोरेंट कर्मचारियों को भगाया गया, उसके बाद डायघर ग्रामीण इलाके से टोरेंट कर्मचारियों को भगाया गया और अब शील गांव से Torrent power के कर्मचारियों को लोगों ने रीडिंग लेने नहीं दिया और ना ही उन्हें बिल वितरण करने दिया। जब भी टोरेंट के कर्मचारी जाते हैं, इन गांव वाले इकट्ठा हो जाते हैं और इन्हें वापस लौटा देते हैं। यहाँ तक कि पुलिस भी इनके साथ में रहती है, मगर उसके बावजूद टोरेंट कर्मचारी ना ही बिल वितरण कर पाते हैं और ना ही रीडिंग ले पाते हैं। एक तरह से आप कह सकते हैं कि इन गांव में पहुंचते ही हल्ला हो जाता है कि टोरेंट के कर्मचारी आए हैं और लोग बाहर आकर इन्हें गांव से वापस लौटा देते हैं। आयुष टोरेंट हटाओ समिति के अध्यक्ष गोविंद भगत ने बताया कि टोरेंट को ना ही रीडिंग लेने देंगे और ना ही बिल वितरण करने देंगे। आज दोपहर में शील गांव में टोरेंट के कर्मचारी रीडिंग लेने के लिए गए थे, मगर गांव के कुछ लोग विरोध करने लगे और टोरेंट कर्मचारियों को गांव से वापस लौटा दिया गया। हालांकि मुम्ब्रा, कौसा, कलवा, शील, दीवा में लोग लगातार Torrent power का विरोध कर रहे हैं। Torrent power के एवरेज बिल और भी कई तरह के ऐसे Torrent power पर जनता आरोप लगा रही है, मगर इन आरोपों पर जब भी Torrent power के पीआरओ से बात की जाती है तो उनका एक ही जवाब होता है कि जनता को बेहतर सेवा देना ही उनकी पहली प्राथमिकता है। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से Torrent power के ख़िलाफ़ लोगों में गुस्सा है, वो इन गाँवों में सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है कि टोरेंट कर्मचारियों को ना ही बिल वितरण करने दिया जा रहा है और ना ही इन्हें रीडिंग लेने दी जा रही है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.